और आप देख रहे हो हमेशा DUCTLINE4125। तो फ्रेंड कुछ नया सिखाऊंगा, वीडियो को लाइक करो, चैनल पर पहली बार आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो यहाँ पे देखो हमने लिख रखा है Big Round Small.
Double offset
तो हमने इसके ऊपर जो वीडियो बनाया है Double Offset का ऑलरेडी है, लेकिन उसका जो है स्क्वायर का साइज जो है बड़ा है, राउंड छोटा पीस बनता है।
वो इस तरह का है।
तो ये जो है ये 50 है, ये 50, लेंथ कम है इसके लिए ऐसा दिख रहा है, लेकिन ये पीस लगता है हर जगह यूज़ होता ही है। और ये राउंड का डाया है तो थोड़ा अजीब टाइप का दिखेगा बनते समय, क्योंकि इसका लेंथ हमने कम रखा है। तो ये Double Offset है, मतलब यहाँ पे अगर हम रखें, ये राइट एंगल का लाइन है, तो इधर से भी देखो 50 एम एम जा रहा है और इधर से भी जा रहा है, मतलब इसको बोला जाता है double offset round to square का। तो हम यहाँ पे अभी मार्किंग करके सबसे पहले डायग्राम बनाएंगे उसका। पहले जो हमारा साइज है पचास पचास एम एम का वो ले लेता हूँ। एक यहाँ पे हो गया और एक ले लेंगे हम यहाँ पर, फिर इधर से इधर से। तो हम जो है सबसे पहले स्क्वायर का डायग्राम बनाएंगे। कोई सा भी पीस बनाना है तो सबसे पहले वो पीस आपके माइंड में बनना चाहिए, दिमाग में आना चाहिए कि ये कैसा बनेगा। तो उसके लिए जो बनता है सबसे पहले बनता है डायग्राम। तो जो हमारा कंपास बनेगा वो बनेगा 50 एम एम का। तो यहाँ पे देखो हमने बनाया है, और ऐसा भी चेक कर सकते हो बरोबर है कि नहीं। ये 50 एम एम कंपास बनाया है। अब जो है offset हमारा यहाँ से 50 एम एम आउट है, मतलब कि राउंड जो आएगा वो इस जगह से इधर आना चाहिए पूरा। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ये वाला मार्किंग जो है इसको थोड़ा लंबा करेंगे, इससे हमें जो है मार्किंग आने वाला है। फिर हम इसको जो है रिमूव कर देंगे, सही है। तो उसके लिए क्या करना है, जो ये समझ लो यहाँ से भी 50 एम आउट होना चाहिए और इधर से भी, यहाँ से भी 50 एम आउट होना चाहिए। हम क्या करेंगे, ये 50 एम का कंपास हमने लिया है, एक यहाँ पे मार्किंग किया और एक मार्किंग करेंगे यहाँ पे, सही है। फिर उसी तरह से यहाँ से एक मार्किंग इधर करके और यहाँ पर एक मार्किंग करेंगे इस तरह से, सही है। तो ये सेंटर पॉइंट हुआ। अभी मैं इसको पहले राउंड घुमाता हूँ, फिर जो है आप लोग को समझ में आएगा इस तरह से। तो ये राउंड जो है ये 100 हुआ और हमारा साइज देखो यहाँ पे है ना, साइज राउंड कहीं चला गया, offset, इसको तो offset बोलते हैं ना। तो हमारा स्क्वायर का साइज यहीं पे है, राउंड चला गया, दोनों आउट हो गया। तो अभी यहाँ से ये भी इधर से 50 में आउट हो गया, इधर से ही 50 में आउट हो गया, इसको बोला जाता है Double Offset. तो अभी हम इसको क्या करेंगे, सबसे पहले इसको डिवाइड कर लेंगे, सही है, किस हिसाब से कि अभी समझ लो यहाँ पे हमारे पास राइट एंगल का मार्किंग है ऐसा। सबसे पहले हम इसको चार पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं। एक ये है ऐसा, मतलब अभी ये आप देख सकते हो चार पार्ट में डिवाइड है। अब उसका डिपेंड ये करता है कि आपको कितना पार्ट में बनाना है। तो मैं ज़्यादातर क्या करता हूँ, 12 पार्ट में बनाता हूँ, ताकि जो है इजी जल्दी जल्दी मार्किंग हो जाए। तो एक तरीका ये है कि समझ लो हंड्रेड एम एम डाया है, hundred into three point one करेंगे, इससे पैरामीटर निकल जाएगा इसका कितना, तीन सौ चौदह एम एम। मतलब इसका जो पूरा पैरामीटर आया तीन सौ चौदह एम एम आया, उसको हम डिवाइड कर देंगे किसके साथ, बारह के साथ, तो ये आएगा बरोबर ट्वेंटी सिक्स एम एम। और दूसरा फार्मूला ये है इसका कि यही कंपास को लेना है आपको, एक मार्किंग यहाँ पे करना है, एक मार्किंग यहाँ पे करना है, फिर ये पॉइंट पे रख करके एक मार्किंग इधर और एक मार्किंग इधर करना है। उसी तरह से ये पॉइंट पे रख के एक मार्किंग इधर और एक मार्किंग इधर कर देना है। उसी तरह से ये सेंटर पॉइंट पे रख करके एक मार्किंग जो है इधर और एक मार्किंग इधर कर, तो इसके बीच की जो दूरी है वो भी ट्वेंटी सिक्स एम एम है, यही है। अब यहाँ तो मैं यहाँ पे फ़िलहाल बना रहा हूँ बारह पार्ट में, और इसको हम यहाँ पे क्या करेंगे अभी कि नंबर देंगे। इसको मैं दे देता हूँ चार तीन दो एक दो तीन चार दो एक दो तीन चार, और ये मैं बनाऊंगा दो पार्ट। तो अभी यहाँ पे मैं स्क्वायर में कर देता हूँ इसको ए, और ये हो गया बी, और ये हो गया सी, और ये हो गया डी। ये बी का पॉइंट है, ये आके मिल मैच होगा। यहाँ पे भी मैं एक चीज़ और कर देता हूँ, इसको मैं कर देता हूँ ए, ये हो गया बी, ये हो गया सी, ये हो गया डी। चार चार इसमें है, चार उसमें भी है ना, तो उससे कंफ्यूजन नहीं होगा। उसके बाद क्या करना है हमको, ये ए के पॉइंट पे रख करके हम यहाँ से ए से लेके इधर कौन सा है, डी है यहाँ पे स्क्वायर में, तो यहाँ राउंड में जहाँ पे डी आ रहा है वहाँ तक मार्किंग करेंगे इसका, इस तरह से मार्किंग करेंगे। ये Double Offset है, और तो ये हमने यहाँ तक मार्किंग कर लिया। उसके बाद हमारा बचता है बी और इधर बचता है बी, तो हम फिर यहाँ से क्या करेंगे, बी के पॉइंट को पहले ए से एक मार्किंग करेंगे, फिर तीन नंबर की दूरी जो भी है ये लेंगे, फिर ये वाला ले लेंगे, फिर आखिर में जो है हमारा बी सेंटर तो यही है ना, इस तरह से मार्किंग आएगा, सही है। ये डिवाइड हो गया। अब हमारा बच रहा है, समझ लो कि ये डी से हम डी में मैच मैच करेंगे पहले, ये डी से डी हो गया, और फिर ये डी से हम जाएंगे दो नंबर की दूरी देखने, फिर हम जाएंगे यहाँ से तीन नंबर की दूरी देखने, और फिर यहाँ से हम जाएंगे सी में, ये हो गया सी। अब उसके बाद हमारा बच रहा है यहाँ पे ये सी पॉइंट बाकी है और यहाँ पे सी बाकी है, तो हम ये सी से स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे इसका मेन जो काम है वो डायाग्राम में ही है। डायाग्राम आपको बनाने आ गया तो समझ लो आपको पीस बनाने के लिए आ गया। यहाँ पे और एक यहाँ से मैच होगा बी में, तो सबसे पहले जो है आपको डायग्राम बनाने के लिए सीखना चाहिए। डायग्राम खाली टाइम में आप चाहो तो इस तरह डायग्राम बना सकते हो। अब मैं इसको यहाँ पे रखता हूँ तो यहाँ पे देखो इधर फेस में आ रहा है और इधर से जो है ये पचास एम आउट हो गया, इधर से पचास एम एम। तो आपको साइज आपका जो भी रहे उस हिसाब से करना है, प्रोसेस यही रहेगा। तो अब ये हो गया। उसके बाद अभी मैं यहाँ पे क्या करता हूँ कि हर वीडियो में मैं ऐसे ही करता हूँ, तो मैं यहाँ पे एक लाइन ऐसा लंबा खींच लेता हूँ सिर्फ नॉर्मली, सही है, ये हो गया। और फिर इधर पर अभी यहाँ पे थोड़ा मार्किंग ज़्यादा हो सकता है, मैं क्या करता हूँ कि यही लाइन यूज़ कर लेता हूँ, सही है, इस तरह से। तो ये हमने वर्टिकल लाइन सिर्फ ऐसा ही खींच रखा है अपने हिसाब से। और ये लेंथ कितना है, सत्तर एम एम है। तो हम यहाँ से क्या करेंगे, यहाँ पे हमारा सत्तर एम एम देखो कहाँ आ रहा है, यहाँ पे आ रहा है ये लाइन पे। तो यहाँ से यहाँ तक जो हमारा हुआ लेंथ हुआ सत्तर एम एम लेंथ, ये वाला लेंथ है जो है ये हमने यहाँ पे वर्टिकल उतारा है। आप फ्रेश पेज पे भी कर सकते हो, सही है, यहाँ से यहाँ तक, क्योंकि मैं यहीं पे मार्किंग करूँगा तो इसलिए ऐसा कर रहा हूँ। तो यहाँ से यहाँ तक जो है हमारा सत्तर एम एम हो गया इस जगह से। तो ये हमने लिया है फ्रेश पेज, ये पेज पे मेरा नहीं आ रहा था तो ये हमने ऐसा ही मार्किंग कर रखा है। उसके बाद मैं यहाँ पे क्या करता हूँ कि यहाँ से मैं चालीस एम एम छोड़ के जो हमारा साइज है वो है फिफ्टी एम एम, तो मैं यहाँ से फिफ्टी एम एम का मार्किंग करता हूँ पहले। तो ये हमने किया यहाँ पे फिफ्टी एम एम का मार्किंग और इसको राइट एंगल थोड़ा लंबा कर देता हूँ। ये हो गया फिफ्टी एम एम। अब हम यहाँ पे इसका मार्किंग स्टार्ट करेंगे। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे कि हाफ हाफ का करेंगे। तो एक चीज़ रह गया है, समझ लो ये हमारा फिफ्टी है तो इसका हाफ आएगा ट्वेंटी फाइव इधर आया, और ये वाला ट्वेंटी फाइव जो है इधर। और इसको भी आप चाहो तो यहाँ पे मार्किंग ऐसा कर सकते हो, क्यों, क्योंकि हम जो है ज्वाइंट यहीं पे तो ले रहे हैं। ये वाला जो है यहाँ बी से यहाँ पे ऐसा ऐसा जाएगा, पर इसका काम बाद में करना है, सही है, वो मैं आपको बता दूंगा। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पर भी लिख देंगे A B A B A B double E, और स्टार्ट करते हैं हम। सबसे पहले कौन सा मार्किंग, ए के पॉइंट पर से हम लेंगे कौन सा, ये डी का पॉइंट है, मतलब राउंड का पहला चार। क्या करेंगे, यहाँ पे रख करके इस तरह से देखना है, जो भी दूरी आ जाए उसको लेना है। ए से लिया हमने, उसके बाद यहाँ पे रखना है, ये पॉइंट है जो है हमारा, ये हमने वर्टिकल लाइन ऐसे ही ले रखा है, और यहाँ से यहाँ तक जो हमारा लेंथ है, तो हम यहाँ पे एक मार्किंग करेंगे। ये पीस जो है बनते टाइम आपको अजीब टाइप का लगेगा, फिर भी आपको मार्किंग करते जाना है। फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पे रख करके यहाँ की दूरी देख लें या यहाँ से यहाँ की दूरी देख लो, एक ही चीज़ है, सही है। तो जो भी आया यहाँ से हमने देखा, उसको लेके हम क्या करेंगे, यहाँ ए के पॉइंट पे रख करके इस तरह से एक मार्किंग करेंगे। और उसके बाद आता है हमारा बी, बी का नंबर यहाँ पे है, और यहाँ से हम देखेंगे वही चार नंबर की दूरी देखेंगे जो भी आए इस तरह से। और फिर उसको भी हम क्या करेंगे, यहाँ पे इस तरह एक मार्किंग करेंगे, और फिर यहाँ से हम देख लेंगे इसकी दूरी जो भी आए ये लेना है, और बी के पॉइंट पे रख करके इस तरह से मार्किंग करेंगे। और उसके बाद आपको ये जो हमने यहाँ पे डिवाइड कर कंपास बनाया था ये 25 का बना लेना है, या फिर इसके हिसाब से भी बना के उसको क्या करेंगे, ये पॉइंट पे रख करके एक मार्किंग इधर और एक मार्किंग जो है इस तरफ राउंड करना है, ठीक।
वो बना
फिर हम यहाँ से ए के पॉइंट पर से देखेंगे 3 नंबर की दूरी जो भी आया उसको हमने भरा और फिर यहाँ पे रख करके ये पॉइंट पे इस तरह मार्किंग किया यहाँ पे, और यहाँ से हम फिर इसको देखेंगे कि कितना आ रहा है, जो भी आए इसमें भरना है। और हमने ए से लिया था तो हम पहले क्या करेंगे, ए के ऊपर मार्किंग करेंगे, यहाँ पे आए। उसके बाद बी के पॉइंट पर से हम 3 नंबर की दूरी देखेंगे तो यहाँ से हम देख लेते हैं ये आया, सही है। तो जो भी आया उसको लेके हमने यहाँ पे मार्किंग करना है। फिर हम क्या करेंगे, यहाँ से ले करके इसको यहाँ की दूरी देखनी है ये वाला, और उसको हम क्या करेंगे बी के पॉइंट पे रख करके एक मार्किंग उधर कर दें। और फिर से ये कंपास लेना है, उसी तरह से सेम प्रोसेस है, यहाँ पे एक मार्किंग करेंगे और एक बाद क्या करना है, ए के पॉइंट पर से हम देखेंगे 2 नंबर की दूरी, तो यहाँ पे देखो जो भी आए उसको लेके हम क्या करेंगे, यहाँ पे इस तरह से मार्किंग करेंगे, ठीक है। यहाँ पे देखो इधर आया, यहीं पे आ गया, सही है। फिर हम क्या करेंगे, ये पॉइंट के ऊपर से ये दूरी देखेंगे जो भी आए, तो हमने कौन सा लिया, ए से लिया है 2 नंबर, क्योंकि 3 नंबर मेरा हो चुका है, तो हम यहाँ पे एक मार्किंग करेंगे इस तरह से। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, बी के पॉइंट पर रख करके यहाँ पे देखेंगे 2 नंबर की दूरी जो भी आया उसको हमने यहाँ पे भर लिया, और उसको लेकर के हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक मार्किंग मारेंगे। तो यहाँ पे देखो ये जो है 2 नंबर यहाँ पे आया है, बहुत दूर चला गया। उसके बाद हम क्या करेंगे, फिर ये पॉइंट के ऊपर रख करके फिर भी हम यहीं पे देखेंगे, सही है। मतलब कि ये जो है ये हमारा मेन पॉइंट है, यहाँ से हम ऐसा भी देख सकते हैं। जो भी आया उसको लेके बी के ऊपर से हम मार्किंग करेंगे यहाँ पे, सही। और फिर उसके बाद यही कंपास जो है 26 एम एम यहाँ पे हमने बताया आपको, वो लेना है और यहाँ पे रख करके एक मार्किंग जो है इधर करेंगे और एक मार्किंग जो है यहाँ पे हमारा शायद हो सकता है कि वो कैमरा से बाहर चला जाए, देख सकते हो। फिर भी मैं आपको दिखा दूंगा पूरा मार्किंग होने के बाद। यहाँ पे मैं ज़्यादा इधर नहीं कर सकता हूँ, ठीक है। वहाँ पे हो गया। उसके बाद हमारा बच रहा है ए के पॉइंट पर से 1 नंबर की दूरी देखेंगे हम यहाँ से इस तरह से, जो भी आया उसको लेना है, यहाँ से लिया हमने और ये लाइन के ऊपर यहाँ रख के एक मार्किंग इधर करेंगे। और फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमारा मेन पॉइंट है, यहाँ से हम देखेंगे 1 नंबर की दूरी जो भी इस, इस, इसमें भरना है था, और यहाँ पे रख करके एक मार्किंग हम यहाँ पे कर दें। और उसके बाद क्या करेंगे हम, ये बी के पॉइंट पर से, ये बी का पॉइंट है, यहाँ से हम 1 नंबर की दूरी देखेंगे यहाँ पे, इस तरह से देखेंगे और जो भी आए उसको यहाँ पे हम मार्किंग करेंगे। देखो बहुत दूर जा रहा है इस तरह से। फिर हम क्या करेंगे, ये पॉइंट पे रख करके और यहाँ से यहाँ तक की दूरी देखनी है जो भी आए, और फिर ये पॉइंट पे रख करके हम एक मार्किंग इधर करेंगे। उसके बाद क्या करना है, मैं दो पार्ट में बना रहा हूँ ना, तो आपको जो है यहाँ से पहले ये 25 हमने लिया था ये वाला ले सकते हो, और नहीं तो आप ऐसा में भी 25 ले सकते हो, सही है, क्योंकि हाफ पार्ट में बना रहे हैं तो हाफ लेना है। हाफ लेके हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक मार्किंग इस तरह करेंगे और दूसरा वाला मार्किंग इधर करेंगे। ये हो गया। उसके बाद अभी यहाँ पे आपको क्या करना है कि ये एक नंबर से कौन सा पॉइंट आएगा अभी आपको मैं बता देता हूँ। ये समझ लो ये यहाँ से 50 है ना, इसका हाफ कहाँ पे आया, ये आया, और राउंड का मेन पॉइंट कहाँ पे आ रहा है, ये वाला एक नंबर यहाँ पे है। तो हम क्या करेंगे कि ये यहाँ से यहाँ की दूरी देखनी है जो भी है, अच्छे से आपको देखना है, एक एक एम एम का मायने रखता है राउंड डक्ट में, देखना है जो भी आया उसको लेकर के फिर ये पॉइंट पे हम यहाँ पे रख के इस तरह मार्किंग करेंगे, यहाँ पे आया और फिर ये पॉइंट पे रख करके यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे हमने और यहाँ पे चेक करना है, ऐसा चेक करना है, और उसको लेकर के फिर ये यहाँ पे रख करके इधर मार्किंग करेंगे। तो इसको मैं पहले मार्किंग करता हूँ, प्लीज़ आपको थोड़ा ये यहाँ पे हो गया और ये जो है यहाँ पे मैच होगा। इसको मैं पहले थोड़ा सा लाइन खींच लेता हूँ, नहीं तो कंफ्यूजन हो रहा है, समझ में नहीं आ रहा है। ऐसा आएगा और ये वाला यहाँ, और फिर मैं इसको पहले राउंड मैच कर लेता हूँ। तो अभी आपको समझ में आ रहा होगा कि ये राउंड टू स्क्वायर बन रहा है, ठीक है। उसके बाद फिर से क्या करना है, इधर वाला तो ले लिया, इधर वाला कहाँ से लेना है, इधर वाला आपको ये राउंड, ये हमारा स्क्वायर है ना, स्क्वायर का सेंटर कहाँ पे है, यहाँ पे, और राउंड का जो सेंटर है यहाँ पे है। तो यहाँ से यहाँ की दूरी देखनी है जो भी आए उसको लेके फिर ये पॉइंट पे यहाँ पे हम मार्किंग करेंगे इस तरह से। और उसके बाद क्या करेंगे, ये पॉइंट के ऊपर से हमने अभी कहाँ पे एच लिखा था, ये वाला मार्किंग देखो यहाँ पे कट गया ना, उसको लेके हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमारा एक नंबर आया है इधर, सही है, यहाँ पे रख करके हम एक मार्किंग इधर करेंगे और फिर इसको हम यहाँ पे इस तरह से मार्किंग कर लेते पहले, और फिर यहाँ से इस तरह से। तो ये कितना हो जाएगा, हाफ 25 हो गया, ये भी 25 हो गया। और फिर से वही प्रोसेस आपको अगर चाहिए कि आपका पीस राउंड नहीं हो रहा है तो यहाँ पे अपने हिसाब से ऐसा सेंटर निकाल के तो जो है इस तरह से लाइन मार।
ये जो हमने लाइन मारा है ये आप यहाँ पे भी डिवाइड कर सकते हो। मतलब अब ये देखो कितना हो गया, आ, एक दो तीन चार पाँच छः हो गया ना, मतलब कि इधर ही बारह हो गया, तो आपको चौबीस पार्ट में बनाना पड़ेगा। तो अब जब यहाँ से चौबीस मार्किंग करोगे इसमें बहुत ज़्यादा मार्किंग हो जाएगा, इसलिए हमने यहाँ पे सिर्फ बारह पार्ट में किया, यहाँ पे ऑटोमेटिक अपने हिसाब से मिला दिया। तो ये हो गया एक पार्ट, और इधर आपको चाहिए तो ज्वाइंट के लिए ले सकते हो। तो ये एक पार्ट हो गया। अभी हमने यहाँ से इधर, यहाँ से इधर और राउंड में यहाँ से यहाँ तक काम किया। अभी इस जगह से और इधर तक का काम बाकी है, तो वो भी मार्किंग मैं यहीं पे करूँगा। तो इधर का हो गया, अभी उधर का मार्किंग करूँगा। तो ये हमने यहाँ पे फ्रेश पेज लिया है, ये हमने ऐसा राइट एंगल कर रखा है। ये वाला वर्टिकल लाइन जो हमने इधर मार्किंग के लिए लिया था ऐसा में, वो उधर आउट हो रहा है, इसके लिए ये हमने वर्टिकल लाइन ले लिया है। और यहाँ से हम ले लेंगे जो सत्तर एम एम अब से इसका मार्किंग लिए थे यहाँ पे, सही है। ये हमारा हो गया लेंथ है सत्तर एम एम यहाँ से यहाँ तक। ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। उधर थोड़ा स्पेस कम हो रहा है इसके लिए, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, मार्किंग स्टार्ट करेंगे। यहाँ से मैं फिफ्टी एम एम माइनस करके फिर मैं इधर से ले लेता हूँ जो हमारा साइज है फिफ्टी एम एम वही इधर, और इसको हम थोड़ा सा राइट एंगल का मार्किंग कर लेंगे दस एम एम के आसपास, दस एम एम, दस एम एम। ये वाला मैं पहले ही कर लेता हूँ, थोड़ा अच्छा लगता है। ये हो गया फिफ्टी एम एम। इसको करेंगे हम ये वाला को, ये हो गया हमारा समझ लो डी, और ये वाला हो गया सी। तो हम लेंगे ये डी के पॉइंट से सबसे पहले सी की दूरी देखेंगे यहाँ पे इस तरह से, ऐसा देखना है, जो भी आया वो ले करके हम क्या करेंगे, मैं यहाँ पे फ्रेश पेज लिया हूँ, ये पॉइंट पे रख करके यहाँ पे मार्किंग कर देना इस तरह। और फिर ये हमारा लेंथ है, यहाँ से हम देखेंगे इसकी दूरी, ऐसा लेके हमने यहाँ पे कौन सा लिया, डी का पॉइंट लिया ना, एक मार्किंग इधर करेंगे, यहाँ पे देख सकते हो इधर आया है। हमने डी से सी लिया है ना, अभी यहाँ सी से सी का पॉइंट देखेंगे, यहाँ पे जो भी आए इसको लेना है और फिर उसको हम क्या करेंगे, ये पॉइंट पे रख करके यहाँ पे इस तरह मार्किंग करेंगे और फिर वहाँ रख करके ये दूरी देखनी है, जो भी आए वो लेके हम ये सी के पॉइंट पर से मार्किंग करेंगे। तो देखो कहाँ पे कटिंग हो रहा है जाके, ये ये हो रहा है अमेरिका में कटिंग इधर, ये हो गया चार नंबर। और उसके बाद ये जो हमने बताया था ट्वेंटी सिक्स का ये कंपास लेना है और यहाँ पे रख करके इस तरह से एक मार्किंग करेंगे और दूसरा वाला जो है यहाँ पे रख करके इस तरफ करेंगे। उसके बाद हम ये डी के पॉइंट पर से यहाँ से देखेंगे तीन नंबर की दूरी जो भी आए यहाँ पे इस तरह से मिला लेना है आपको बार बार, या तो टेप से नाप के। तो डी से हम देखें और जो भी आए यहाँ पे मार्किंग किया हमने, और फिर ये हमारा यहाँ पे लेंथ है, यहाँ से हम देखेंगे यहाँ की दूरी ये भी आए वो लेके ये डी पर रख करके हम एक मार्किंग यहाँ पे करें। और फिर हम क्या करेंगे कि ये सी के पॉइंट पर से तीन नंबर की दूरी देखेंगे, तो ये देख लेते हैं हम, जो भी आया उसको लेके हमने फिर ये पॉइंट पर से यहाँ पे मार्किंग करेंगे, थोड़ा ऊपर नीचे होता है उसमें। फिर यहाँ पे रख करके यहाँ पे मार्किंग किया ऊपर वाले लाइन पे, और फिर सी के पॉइंट पे रख करके यहाँ पे एक मार्किंग इधर करेंगे। और फिर से आपको एक कंपास लेना है और यहाँ पे रख करके एक मार्किंग इधर करना है और एक मार्किंग इधर करना है। और उसके बाद हम यहाँ डी से देखेंगे दो नंबर की दूरी, जो भी आए यहाँ पे रख करके इस तरह से मार्किंग करेंगे। तो ये दो नंबर का लिया हम, फिर यहाँ से देखेंगे दो नंबर की दूरी और ये पॉइंट को उठा के हम ये डी पर से यहाँ पे मार देंगे। और फिर ये सी से देखना है दो नंबर की दूरी, तो यहाँ से हम देख लेते हैं, ऐसा जहाँ पे भी आया हो सकता है सेम आए, और उसको लेके ये पॉइंट पर से हमने मार्किंग किया, हो सकता है हमने बोला था सेम आया, तो ये वाला आया। फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पे रख करके लेके इस तरह मार्किंग करेंगे, तो ये हमारा हो गया दो नंबर। और फिर से यही कंपास लेना है जो बना हुआ था ट्वेंटी सिक्स एम एम का, एक मार्किंग इधर करेंगे और एक मार्किंग भी हमारा बच रहा है एक एक नंबर। तो हम पहले डी से एक नंबर की दूरी देखेंगे, तो डी से हमारा एक नंबर का दूरी जो है वो यहाँ पे है, जो भी आया उसको लिया हमने और यहाँ पे रख करके एक मार्किंग करके इस तरह से, और फिर यहाँ से हम देखेंगे कि ये कितना आ रहा है, जो भी आया उसको लेके ये डी के पॉइंट पे रख करके एक मार्किंग यहाँ पे कर देंगे। और फिर हम ये सी के पॉइंट से एक नंबर की दूरी देखेंगे, तो एक नंबर की दूरी यहाँ पे है मेरा, देख सकते हो इस तरह से, जो भी आया उसको लेके, मतलब यहाँ पे थोड़ा अंदर है ऐसा देख लेते हैं हम, जो भी आया उसको लेके हम करेंगे यहाँ पे एक मार्किंग, और फिर ये पॉइंट के ऊपर से हम देख लेंगे यहाँ के इस तरह से, तो यहाँ पे रख करके हम यहाँ पे मार्किंग कर देंगे। तो अभी मैं इसको क्या करता हूँ, पहले मार्किंग पहले हम डी से करेंगे ये चार नंबर की दूरी मैच, और इसको मैं अभी पहले ये कर लेता हूँ, राउंड राउंड कर लेता हूँ। ये करने के बाद फिर से आप चाहो तो पुराना वाला प्रोसेस जो मैं हर वीडियो में बताता हूँ, अगर बड़ा डाया है तो, छोटा डाया है तो मुश्किल नहीं है, ऐसा मार्किंग कर सकते हो, ठीक है। और फिर से आपको क्या प्रोसेस करना है, ये राउंड स्क्वायर का हाफ लेना है, मतलब फिफ्टी है तो इसका हाफ जो है ट्वेंटी फाइव आएगा। इस तरह एक मार्किंग करो और एक मार्किंग जो है इधर करो। और फिर यहाँ पे क्या करना है, ये हाफ से हमने पहले भी मार्किंग किया था, अभी वो मार्किंग उधर चला गया। फिर यहाँ से आपको स्क्वायर का हाफ से राउंड का हाफ देखना है, जो भी दूरी आया उसको लेके यहाँ पे भर के इस तरह से मार्किंग किया हमने, यहाँ पे आया, फिर यहाँ पे रख करके ये देखेंगे जो भी आया उसको लेके ये एक नंबर के पॉइंट पे रख के यहाँ पे मार्किंग करेंगे, तो यहाँ पे आ गया ये इस तरह से।
ये यहाँ पे आया और इधर से हम देखें तो यहाँ पे आया। अभी फिर इधर का करेंगे तो इधर के लिए हम क्या करेंगे फिर से कि यहाँ से और यहाँ पे आखिरी पॉइंट जो है वो देखना है, जो भी आया वो लेके, और यहाँ पे हम मार्किंग करेंगे। ये हम सेंटर से देख रहे हैं, ठीक है ना, जो भी आया कहाँ पे मार्किंग किया ये वाला, तो हम ये पॉइंट पर रख करके ये मार्किंग देखेंगे जहाँ पे भी आया, और उसको हम क्या करेंगे ये एक नंबर पे रख करके यहाँ पे और इधर मार्किंग करेंगे। अभी हम इसको यहाँ पे मार्किंग करेंगे, इस तरह से आया, और हमारा सी का पॉइंट यहाँ पे है तो ये पॉइंट जो है इस तरह मिलेगा यहाँ पे। तो अभी हम यहाँ पे फिर से दस एम एम का मार्किंग कर लेंगे तो ये दोनों बन जाएगा, ठीक है। तो आप जब इसको कटिंग करोगे तो दोनों को, तो ये वाला जब कटिंग होगा तो ये ऐसा सामने सामने ज्वाइंट नहीं होगा, ठीक है। ये जो है ये मार्किंग उस तरफ चला जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो जैसे हमने मारा है कि समझ लो मेरा पहला वाला पार्ट का मार्किंग ये है, तो ये मार्किंग आपको ऊपर दिख रहा है, सही है, लेकिन दूसरा वाला पार्ट का मार्किंग देखो यहाँ पे है, ये मार्किंग अंदर आया, तो आपको उस हिसाब से बेंड करना है कि मतलब मैच हो, ठीक है। जब बनाओगे आप पीस तो बन कुछ इस तरह का रेडी होगा, इसको बोला जाता है Double Offset. और ये हो गया हमारा मार्किंग। तो उम्मीद करता हूँ कि मैं आपको अच्छे से समझाया हूँ। अगर थोड़ा भी डाउट हो कमेंट करो, वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करो, चैनल पर पहली बार आए हो चैनल को सब्सक्राइब करो, और मिलते हैं हम आपसे एक और नई वीडियो के साथ। Thank you very much.